गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं Veena Sahay. मैंने लॉकडाउन में ही यूट्यूब पे चैनल तैयार किया था ताकि घर में बैठे बच्चे साइंस की पढ़ाई आसानी से कर सके, है ना, और हिंदी मीडियम में समझ सके। यही हमारा उद्देश्य है आप लोगों को हिंदी मीडियम में पढ़ाने का, ठीक है। आप लोग लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, जहां समझ में नहीं आवे और डाउट पूछिए, मैं डाउट को क्लियर करूंगी, जरूर करूंगी। ओके, इसके पहले मैंने वीडियो में Gravitation पढ़ा रही हूँ और उसमें पेज नंबर 157 तक कंप्लीट हो चुका है और 157 कुछ क्वेश्चन आंसर उस पेज में, वो भी मैं करवा चुकी हूँ। 1 2 3, तीन क्वेश्चन है। पानी की सतह पर रखने पर कोई वस्तु क्यों तैरती है या डूबती है, ठीक है। तीनों क्वेश्चन मैंने करवा दिया है। आज हम अभी से पढ़ेंगे आर्किमिडीज का सिद्धांत। आर्किमिडीज वैज्ञानिक थे, बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, उन्हीं के नाम पर सिद्धांत रखा गया है। आप देखते हैं कि क्या है सिद्धांत, है क्या। तो सबसे पहले एक तो एक्टिविटी है, एक्टिविटी से ही हम लोग समझते हैं। तो एक पत्थर का टुकड़ा लेंगे और इसे कमानीदार तुला या रबड़ की डोरी के एक सिरे से बांध देंगे। चित्र में देखिए किस तरह से, है ना। ये हम लोग घर में बहुत करते थे, छोटे थे तो आप लोग भी करते होंगे, हम लोग भी करते हैं। एक पत्थर जैसे मिलता है कि तुरंत उसको हम लोग डोरी से बांधना या घुमाना या फेंकना या ऊपर नीचे खेलना, है ना, वैसे हम लोग करते थे, आप लोग भी जरूर करते होंगे। तो क्या करना है कि पत्थर को रबर की डोरी से बांध के लटकाना पत्थर को, हाँ। और तुला या डोरी को पकड़कर पत्थर को लटकाइए, जैसा कि चित्र में दिखलाया गया है। पत्थर के भार के कारण रबर की डोरी क्या हो जाएगी, उसकी लंबाई में वृद्धि होगी या कमानीदार तुला का रीडिंग नोट करना होगा। अब पत्थर को एक बर्तन में रखे पानी में धीरे से डुबोए। चित्र के अनुसार देखिए, बर्तन में रखा हुआ पानी, एक बीकर है, उसमें पानी भरा हुआ है, उसमें पत्थर को हम डुबाते हैं तो क्या अंतर होता है वह हम अब देखेंगे। प्रेक्षण करना है कि डोरी की लंबाई में या तुला के माप में क्या अंतर आया, है ना, क्या चेंजेज आया जब हम पत्थर को डोरी से, रबर की डोरी से बांधे हुए थे तब, और जब हम बीकर में रखा हुआ पानी के अंदर पत्थर को डाले तब।
ठीक है? तो हम देखेंगे कि जैसे ही पत्थर को धीरे धीरे पानी में नीचे ले जाते हैं, डोरी की लंबाई में या तुला के पाठ्यांक में कमी आ जाती है। तथापि जब ये पूरे पानी में अच्छी तरह पूरी तरह डूब जाता है तो उसके बाद कोई परिवर्तन दिखलाई नहीं देता है है ना? जब पानी में अच्छा से डूब जाता है पत्थर तो फिर कोई रीडिंग में परिवर्तन नहीं आता। लेकिन जब तक हम उसको पानी में जब डालते जाते हैं धीरे धीरे पानी के में जब ले जाते हैं तो डोरी की लंबाई या उसके बैलेंस में थोड़ी थोड़ी कमी आती जाती है। जब पूरी तरह से डूब जाता है तो वह कांस्टेंट हो जाता है, स्थिर हो जाता है, फिर उसके रीडिंग में कोई परिवर्तन नहीं होता है। डोरी के प्रसार या तुला की माप में कमी से हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं? डोरी का प्रसार प्रसार मतलब डोरी का फैलना, डोरी का खिंचाना। हम किसी भी चीज को डोरी में बांधेंगे, पत्थर रबड़ में बांधेंगे, रबर का डोरी, तो वो होना ही होना है, वह खिंचाएगा ही, है ना। एक कपड़ा में बांधेंगे और प्लास्टिक में बांधेंगे तब नहीं खिंचाएगा, लेकिन रबर की डोरी में हम बांधेंगे, इलास्टिक में बांधेंगे तो वह भार से रस्सी का प्रसार होगा, डोरी का खिंचाव होगा, है ना, उसकी लंबाई बढ़ जाएगी। लेकिन जब हम पानी में डाल देते हैं तो धीरे धीरे उसका लंबाई कम हो जाता है और जब पूरी अच्छी तरह से डूब जाता है तो वह स्थिर हो जाता है, फिर उसके माप में, पाठ्यांक में कोई अंतर नहीं रह जाता है। इसका अर्थ है कि पत्थर पर ऊपर की दिशा में कोई बल लगाता है, है ना। इसका अर्थ है कि पत्थर पर ऊपर की दिशा में कोई बल लगाता है, कोई बल लगता है, जिसके परिणाम स्वरूप रबर की डोरी पर लगने वाला बल, नेट बल कम हो जाता है, है ना। जब डोरी पत्थर सही जब धीरे धीरे पानी में आ जाता है, पानी के अंदर हो जाता है, तो वो कांस्टेंट, उसके रीडिंग में कोई परिवर्तन नहीं होता है। इससे हम लोग को क्या पता चलता है कि कोई जो है, जो बल लगा रहा है किधर, पत्थर पर ऊपर की दिशा में। जो पत्थर पानी में डूब रहा है उस पत्थर में ऊपर की दिशा में कोई बल लगता है, जिसके चलते, जिसके परिणाम स्वरूप रबर की डोरी पर लगने वाला नेट बल कम हो जाता है और इसलिए उसकी लंबाई में के लंबाई के वृद्धि में भी कमी आ जाती है, वह खिंचाव उसका रुक जाता है, वहीं पर उसका लंबाई के वृद्धि में कोई कमी आ जाती है, मतलब वृद्धि नहीं होती है, है ना। जैसे कि पहले ही चर्चा हो चुका है कि पानी द्वारा ऊपर की ओर लगाया गया यह बल क्या होता है? उत्प्लावन बल या ब्यूआइंट फोर्स कहलाता है। तो पानी में जो पत्थर है उसमें कोई बल उसको ऊपर की ओर दिशा में लगा रहा है, वह बल कौन सा है? वह बल है उत्प्लावन बल या ब्यूआइंट फोर्स। ठीक है, तो किसी वस्तु पर लगने वाला उत्प्लावन बल का परिमाण कितना होता है? क्या किसी एक ही वस्तु के लिए हम सभी तरलों में समान होता है? नहीं। क्या किसी दिए गए तरल में सभी वस्तुएँ समान उत्प्लावन बल का अनुभव करती हैं? इन प्रश्नों का उत्तर आर्किमिडीज के सिद्धांत द्वारा प्राप्त होता है, जिसको निम्न प्रकार से व्यक्त किया गया है, है ना। ऐसा नहीं कि सभी तरल सभी तरलों में वस्तु का एक ही समान होता है या सभी वस्तु में समान उत्प्लावन बल अनुभव करती है, ऐसा नहीं होता है। ठीक है, तो इसको देखने के लिए, इसको जांचने के लिए, इसको जानने के लिए आर्किमिडीज के सिद्धांत का हम लोग आर्किमिडीज का सिद्धांत पर निर्भर करता है, उस पर हम लोग निम्न प्रकार से व्यक्त किया जाता है, जिसको हम लोग अभी पढ़ के देखेंगे कि आर्किमिडीज का सिद्धांत है क्या। तो जब किसी वस्तु को किसी तरल में, किसी लिक्विड में पूर्ण या आंशिक रूप से डुबाया जाता है तो वह ऊपर की ओर दिशा में एक बल का अनुभव करती है, है ना। वह ऊपर की ओर, ऊपर की दिशा में एक बल का अनुभव करती है जो वस्तु द्वारा हटाए गए तरल के भार के बराबर होता है। जो वस्तु द्वारा हटाए गए तरल, जब हम कोई भी वस्तु पानी के अंदर या कोई दूसरे तरल के अंदर हम जब डालेंगे तो क्या होगा कि वस्तु द्वारा हटाए गए जितना जितना जगह में वह वस्तु डलाया है ना, तो वस्तु द्वारा हटाए गए तरल, मान लीजिए कि इतना बड़ा वस्तु हम डाल रहे हैं तो इतना दूर का तरल हटेगा, है ना। तो ये वस्तु जो है, वस्तु द्वारा हटाए गए तरल, तरल को हटाए गए तरल के भार के बराबर होता है। समझे इस चीज को? मान लीजिए कि बाल्टी में हम बड़ा सा बाल्टी में हम बड़ा सा कुछ भारी जैसा कुछ डालते हैं, है ना, खिलौना डालते हैं, तो क्या होगा, जितना वो जितना उसका आयतन है, जितना उसका उसकी जो आकृति बनी हुई है, जितनी जितना आयतन है, क्या होता है, उतना पानी जो है, तरल जो है, वह उतना धीरे धीरे निकल जाएगा, है ना। उतना वो क्या हो जाएगा, वह पानी बाहर हो जाएगा हटाए गए तरल के। और वही जितना बाहर हो जाता है, जितना वह वस्तु हटाता है, तो उस लिक्विड के भार के बराबर होता है, है ना। जितना उसके द्वारा हटाया गया लिक्विड उसके भार के बराबर होता है। इस ये सब छोटा छोटा एक्सपेरिमेंट आप लोग घर में करके देखिएगा तो बहुत अच्छा समझ में आएगा। आ, एक बाल्टी ले लीजिएगा, उसमें कुछ हल्का सा थोड़ा सा बड़ा आयतन वाला डुबा करके देखिएगा। पहले तो हल्का बॉटल डाल के देखिएगा कि कितना वो वो तैरता है या डूबता है, फिर कुछ हल्का सा भारी जैसा देखिए, हल्का सा भारी, तो उस तरह करके आप एक्सपेरिमेंट कीजिएगा तो आपको बहुत आसान आसानी होगी समझने में, है ना। तो क्या होता है कि जो वस्तु द्वारा हटाए गए तरल के भार के बराबर होता है। क्या अब आप स्पष्ट कह सकते हैं कि क्रियाकलाप 10.7 में पत्थर के पानी में पूरी तरह डूबने के बाद डोरी के प्रसार में और कमी क्यों नहीं हुई थी? और कमी क्यों नहीं हुई थी जब वह पानी में पूरी तरह डूब गया था तो, है ना। पानी में जब पूरी तरह डूब डूब डुबो गया वो पत्थर, तो इसकी भार में और लंबाई में, इसके प्रसार में कोई वृद्धि क्यों नहीं हुई? क्रियाकलाप दस बदल सात में पत्थर के पानी में पूरी तरह डूबने के बाद डोरी के प्रसार में और कमी क्यों नहीं हुई थी? आर्किमिडीज एक ग्रीक वैज्ञानिक थे। उन्होंने एक सिद्धांत की खोज की जो उन्हीं के नाम से विख्यात है। इस सिद्धांत उन्होंने यह देखने के बाद खोजा कि नहाने के टब में घुसने के बाद पानी बाहर बहने लगता है, है ना। तो वे सड़कों पर यूरेका यूरेका चिल्लाते हुए भागे, जिसका अर्थ होता है कि मैंने पा लिया।
या मिल गया, मुझे मिल गया, है ना। इस ज्ञान का उपयोग उन्होंने राजा के मुकुट में उपयोग हुए सोने की शुद्धता को मापने के लिए किया। सोने की शुद्धता को मापने के लिए किया। उनके यांत्रिकी तथा ज्यामिति में किए गए कार्यों ने उन्हें प्रसिद्ध कर दिया। उत्तोलक, घिरनी तथा पहिया और धुरी के विषय में उनके ज्ञान ने ग्रीक सेना को रोमन सेना के विरुद्ध लड़ाई में बहुत सहायता की। अब है कुछ क्वेश्चन। आर्किमिडीज के सिद्धांत के बहुत से अनुप्रयोग है जिसमें कि जलयान तथा पनडुब्बियों के डिजाइन बनाने में काम आता है। जलयान यानी कि पानी में चलने वाला जहाज, पनडुब्बी के डिजाइन बनाने में काम आता है। और जैसे दुग्ध मापी है, दुग्ध मापी क्या होता है? लैक्टोमीटर, है ना। लैक्टोमीटर जो होता है वह दूध को, दूध के किसी नमूने की शुद्धता की जांच करता है कि कितना इसमें दूध है, है ना, कितनी मात्रा में दूध है। उसी तरह हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर है वह द्रवों के घनत्व को मापता है, है ना, द्रव के घनत्व को मापता है, मापने के लिए युक्त होता है, उसको कहते हैं हाइड्रोमीटर। तो इस तरह के जितने भी है सब निर्भर करते हैं आर्किमिडीज के सिद्धांत पर, सब आधारित है। किसी भी बाल्टी में या टब में हम एक और बाल्टी भर के डालते हैं तो देखते हैं कैसे छपाक से उतना पानी बाहर निकल जाता है, निकल जाता है ना। तो उसी सिद्धांत है, उसी सिद्धांत पर उन्होंने किया कि जब बाथ टब में नहाने घुसते हैं तो जितना हमारे शरीर का आयतन है वह उतना क्षेत्रफल है, उतना पानी टब से बाहर की ओर निकल जाता है। तो उनको बहुत तरह का उनको लगा कि अरे मैंने तो पा लिया, और उन्होंने फिर उसी तरह किस तरह का, किस डिजाइन का आ, पानी में चलने वाला किस तरह का होना चाहिए, उनकी आकृति, उनका डिजाइन जो कि पानी में डूबे ना, वह तैरता रहे। हम्म तभी तो इतना जहाज, इतना स्टीमर, इतना नाव, बड़ा बड़ा एटीसी सब आ, पानी में चलता है, समुद्र में चलता है, चलता है ना, आप लोग जानते ही हैं। तो ये सब है, सब इसी सिद्धांत पर बनाया गया है, आर्किमिडीज के सिद्धांत पर ही बनाया गया है।
तो अब प्रश्न है, प्रश्न को हम लोग कर लेते हैं कि एक तुला यानी कि वेइंग मशीन पर आप अपना द्रव्यमान 42 केजी नोट करते हैं, तो क्या आपका द्रव्यमान 42 केजी से अधिक है या कम है, है ना। क्वेश्चन है कि मेरा वेट यदि 42 केजी है तो क्या द्रव्यमान 42 केजी से अधिक है या कम है, है ना। तो इसका आंसर होगा कि हमारा द्रव्यमान 42 केजी से अधिक है, क्योंकि हमारे चारों ओर की वायु, ठीक है, हमारे चारों ओर की वायु हम पर ऊपर की ओर उत्प्लावन बल यानी कि बुआइंट फोर्स लगाती है। खूब ध्यान से समझिएगा, हमारे चारों ओर की वायु हमारे ऊपर उत्प्लावन बल यानी कि बुआइंट फोर्स लगाती है, जो हमारे वास्तविक भार को, जो हमारा वास्तविक भार है, तो हमारे वास्तविक भार को कम कर देता है, ठीक है। और उत्प्लावन बल 42 केजी जो है, 42 केजी भार बराबर वास्तविक भार, वास्तविक भार होता है। उत्प्लावन बल से स्पष्ट होता है कि वस्तु का वास्तविक भार यानी कि 42 केजी प्लस उत्प्लावन फोर्स, बुआइंट फोर्स। 42 केजी द्रव्यमान तो है ही, और उसके साथ क्या है, प्लस उत्प्लावन बल, अतः लड़के का द्रव्यमान 42 केजी से थोड़ा अधिक होगा, है ना। क्यों अधिक होगा? क्योंकि उनके ऊपर बुआइंट फोर्स उत्प्लावन बल लग रहा है, चारों तरफ से ऊपर की ओर उत्प्लावन बल लग रहा है, तो जिसके कारण वास्तविक भार के साथ-साथ उसमें उत्प्लावन बल भी जुड़ रहा है, तो लड़के का द्रव्यमान 42 केजी से अधिक होगा, किसी का भी, है ना। अब दूसरा क्वेश्चन है कि आपके पास एक रुई का बोरा तथा एक लोहे की छड़ है, तुला पर मापने पर दोनों 100 केजी द्रव्यमान दर्शाते हैं, तो वास्तविकता में एक दूसरे से भारी है। क्या आप बता सकते हैं कि कौन सा भारी है और क्यों भारी है? तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि रुई का बोरा, कॉटन का बोरा है और लोहे की छड़ है, मापने में दोनों बराबर रहेगा क्योंकि वो भी 100 केजी है और कॉटन भी 100 केजी है, है ना। तो द्रव्यमान दोनों का सेम है, 100-100 केजी है, लेकिन वास्तविक में एक दूसरे से भारी है, तो कौन भारी है? तो इसका आंसर होगा कि रुई का बोरा, है ना, कॉटन का जो बड़ा बोरा है वह वास्तव में भारी है, क्योंकि रुई के बोरे का क्षेत्रफल रू एक सौ केजी का जो रुई का बोरा रहेगा काफी बड़ा रहेगा, उसका क्षेत्रफल बहुत बड़ा रहेगा। छड़ की अपेक्षा रुई का बोरा का क्षेत्रफल अधिक रहेगा, इसलिए रुई के बोरे पर अधिक बुआइंट फोर्स लगेगा, है ना। छड़ तो पतला रहेगा, पतला और लंबा छड़ है, लेकिन जब हम उसे तुलना करेंगे तो रुई का बोरा का क्षेत्रफल छड़ से कहीं ज्यादा अधिक होगा और जिसके कारण उस पर बुआइंट फोर्स भी ज्यादा लगेगा, जो उसे वास्तविक भार को कम कर देगा, वास्तविक भार को कम दिखाएगा, है ना। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उत्प्लावन बल यानी कि बुआइंट फोर्स बराबर वस्तु द्वारा विस्थापित तरल या गैस या द्रव अधिक वॉल्यूम का, का तरल का भार अधिक आयतन से अधिक तरल विस्थापित होगा, होगा ना, अधिक वॉल्यूम से अधिक तरल विस्थापित होगा। अतः रुई के बोरे का वास्तविक भार लोहे की छड़ के भार से अधिक होगा। तो इतना तो समझ में आ गया होगा क्यों, क्योंकि रुई का बोरा का क्षेत्रफल काफी बड़ा होगा और उसमें ज्यादा बुआइंट फोर्स लगेगा। तो क्या होता है कि अधिक वॉल्यूम से अधिक तरल विस्थापित होता है, वो भी हमें जानना है। और यहाँ पर क्या होगा, रुई के बोरे का वास्तविक भार लोहे की छड़ से के भार से अधिक होगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा पेज नंबर 158 का। ठीक है, अब थोड़ा सा हम बताते हैं कि आपेक्षिक घनत्व क्या होता है। आपेक्षिक घनत्व क्या होता है? हम जानते हैं कि किसी वस्तु का घनत्व, किसी भी वस्तु की डेंसिटी उसके प्रति एकांक आयतन के द्रव्यमान को कहते हैं, यानी कि घनत्व बराबर द्रव्यमान बटा आयतन। ठीक है, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटा आयतन, density D is equal to M by V, mass by volume. तो ये हम लोग जान रहे हैं। तो घनत्व का मात्रक होता है डेंसिटी का मात्रक होता है किलोग्राम प्रति घन मीटर क्यूब में, है ना। इसको हम लोग क्यूब में लिखते हैं, केजी मीटर पर क्यूब। और विशिष्ट परिस्थितियों में किसी पदार्थ का घनत्व सदैव समान रहता है। अतः किसी पदार्थ का घनत्व उसका एक लाक्षणिक गुण होता है, उसका एक कैरेक्टर है। कोई भी पदार्थ का घनत्व कितना है वह उसका अपना एक कैरेक्टर है, है ना। भिन्न भिन्न पदार्थों के भिन्न भिन्न घनत्व होते हैं। ऐसा नहीं कि एक ही वो देखने में दोनों तरह एक ही जैसा लग रहा है तो दोनों का घनत्व एक ही हो, है ना, ऐसा नहीं होता है। अलग अलग पदार्थों का अलग अलग घनत्व होता है। जैसे सोने का घनत्व है 19300 किलोग्राम मीटर पर क्यूब, है ना, उन्नीस हजार तीन सौ किलोग्राम मीटर पर क्यूब है, जबकि पानी का घनत्व है मात्र एक हजार किलोग्राम मीटर पर क्यूब। पानी का डेंसिटी एक हजार किलोग्राम मीटर पर क्यूब है और सोने का घनत्व इतना है, तो कितना अंतर है, लेकिन सबका घनत्व अलग-अलग है। किसी पदार्थ के नमूने का घनत्व उस पदार्थ की शुद्धता की जांच में सहायता कर सकता है, है ना। किसी पदार्थ के नमूने का घनत्व उस पदार्थ की शुद्धता की जांच में सहायता कर सकता है, क्योंकि उसका घनत्व तो फिक्स है, ऐसा नहीं कि इसमें दूसरा घनत्व हो जाएगा उसमें दूसरा घनत्व हो जाएगा, तो शुद्धता में वो हेल्प करता है। तो प्रायः किसी पदार्थ के घनत्व को पानी के घनत्व की तुलना में व्यक्त करना सुविधाजनक होता है, है ना। इसलिए किसी भी पदार्थ का अपेक्षित घनत्व उस पदार्थ का घनत्व व पानी के घनत्व का अनुपात है, पानी के घनत्व का अनुपात है, अर्थात आपेक्षिक घनत्व बराबर किसी भी पदार्थ का घनत्व बटा पानी का घनत्व। आसानी के लिए क्या किया जाता है कि किसी भी पदार्थ के घनत्व को पानी के घनत्व से तुलना किया जाता है, क्योंकि पानी के घनत्व की तुलना करने में, व्यक्त करने में आसान होता है, सुविधाजनक होता है, इसलिए पानी के घनत्व से तुलना किया जाता है। तो हम क्या लिखेंगे कि घनत्व बराबर आपेक्षिक घनत्व बराबर किसी भी पदार्थ का घनत्व बाई पानी का घनत्व, है ना। तो आपेक्षिक घनत्व हमारा हो गया कोई भी पदार्थ, तो चूंकि आपेक्षिक घनत्व समान राशियों का एक अनुपात है, समान राशियों का एक अनुपात है, तो इसलिए इसका कोई मात्रक अलग से नहीं होता है, आपेक्षिक घनत्व का मात्रक अलग से नहीं होता है। अब एक एग्जाम्पल है, चांदी का आपेक्षिक घनत्व 10.8 है। चांदी का आपेक्षिक घनत्व 10.8 है और पानी का घनत्व 10 टू द पावर या 1000 किलोग्राम मीटर पर क्यूब है। तो एस आई मात्रक में चांदी का घनत्व क्या होगा? चांदी का घनत्व क्या होगा? ठीक है, तो आपेक्षिक घनत्व दिया हुआ है कितना? दस दशमलव आठ। ठीक है, तो सिल्वर का आपेक्षिक घनत्व है टेन पॉइंट एट, पानी का डेंसिटी है वन थाउजेंड के जी मीटर पर क्यूब और एसआई मात्रक में चांदी का घनत्व क्या होगा? तो हम पहले आपेक्षिक घनत्व लिखेंगे, टेन पॉइंट एट है आपेक्षिक घनत्व और बराबर चांदी का घनत्व हमको निकालना है। चांदी का घनत्व और दर पानी का घनत्व इतना है ten ten to power three यानी कि वन थाउजेंड के जी मीटर पर क्यूब। तो चांदी का घनत्व बराबर आपेक्षिक घनत्व गुणा पानी का घनत्व, है ना। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, सूत्र तो ये है चांदी का आपेक्षिक घनत्व, आपेक्षिक घनत्व बराबर किसी भी पदार्थ का घनत्व बटा पानी का घनत्व। तो यहाँ पदार्थ क्या दिया हुआ है? चांदी। ये चांदी का घनत्व हमको निकालना है, लेकिन चांदी का आपेक्षिक घनत्व दिया हुआ है। चांदी का घनत्व आसानी से निकल जाएगा। चांदी का घनत्व बराबर आपेक्षिक घनत्व गुणे पानी का घनत्व। तो चांदी का घनत्व टेन पॉइंट एट इजी और into ten to the power three यानी कि वन थाउजेंड के जी मीटर पर क्यूब, है ना आसान। तो चांदी का घनत्व निकल गया। इसी तरह किसी भी पदार्थ का घनत्व हमें निकालना है तो आपेक्षिक घनत्व बराबर किसी पदार्थ का घनत्व बटा पानी का घनत्व, ठीक है। तो इस तरह से हमारा चांदी का घनत्व निकल जाता है। और यहाँ तक ये चैप्टर अभी कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी सारे क्वेश्चन आंसर बाकी है। नेक्स्ट वीडियो में इनका क्वेश्चन आंसर बताऊंगी, है ना। नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन तो बतलाऊंगी। ये जो रहता है कि हमने क्या सीखा, इसको आप लोग जरूर रीडिंग लगाइएगा और रीडिंग लगा के इसको अपने कॉपी में आप लोग जरूर उतारिएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबका समीक्षा किया हुआ है, सारांश मेन मेन पॉइंट लिखा रहता है ये वाला। यदि आप इतना को रट लेते हैं तो आपको क्वेश्चन का आंसर निकालने में आपको परेशानी नहीं होगी। और फिर क्वेश्चन का आंसर तो मैं बता ही दे रही हूँ, ठीक है। इसमें आप लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन इसको कॉपी में जरूर लिखिएगा, तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
हाँ, ये सबके पास वीडियो जा ही रहा है और इस पूरा आप लोग लिखिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आ, पूरे क्वेश्चन आंसर को बतलाऊँगी, ठीक है। आप लोग देखिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग देखते हैं और आप लोग बतलाते हैं कि मैम ये वाला चैप्टर भेजिए, इसका सॉल्यूशन भेजिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है सुन के, ठीक है। चलिए, many many thanks, okay bye, thank you.